नमस्कार दोस्तों, हिंदू न्यूज़ अफेयर्स में आपका स्वागत है। दोस्तों, यह एक न्यूज़ आ रही है Taiwan से। दरअसल Taiwan से न्यूज़ यह है कि Taiwan की जो श्रम मंत्री हैं, इन्होंने Bharat के लोगों के लिए नस्ल भेदी टिप्पणी करी थी। दरअसल यह टिप्पणी करी थी उन्होंने अभी एक हफ्ते पहले। दरअसल उन्होंने बात ये कही थी कि हम Bharat से उन लोगों को ही अपने यहाँ काम करने के लिए लेकर आएंगे जिनका कलर हमारे से मैच करता हो। मतलब जैसे वो कलर है उनका वाइट, वैसा ही लोग यहाँ से ले जाएंगे और जो क्रिश्चियन कम्युनिटी को बिलोंग करते होंगे और उनका एरिया होगा नॉर्थ ईस्ट, Bharat के नॉर्थ ईस्ट से जाएंगे। तो यह एक नस्ल भेदी टिप्पणी है, बहुत ही छोटी मानसिकता है जो लोगों को कलर से उनके पहचानने की कोशिश कर रहे हैं। यह Taiwan की श्रम मंत्री ने अपने लोगों के क्वेश्चन के जवाब में ये बात बोली है, जो चीज़ Bharat के लोगों को बिल्कुल ही पसंद नहीं आई है। तो इसके लिए उनके विदेश मंत्रालय ने फिर एक आधिकारिक रूप से एक Bharat से अपोलॉजी मांगी है, मतलब कि उन्होंने माफ़ी मांग ली है Bharat से, यह कहते हुए कि Taiwan की ऐसी कोई भी सोच नहीं है। Taiwan इसके लिए बहुत ही खेद व्यक्त करता है और Bharat से कोऑपरेशन अच्छे से चाहता है ताकि Bharat अच्छे से एक दूसरे के बीच में सहयोग के साथ काम करता रहे। दोस्तों, दरअसल बात यह है कि जब आप आगे बढ़ रहे होते हैं तो लोग कुछ आपके पैर भी खींचने के लिए आते हैं, लेकिन अच्छी बात यह है कि Taiwan की सरकार ने इस चीज़ को बहुत ही जल्दी समझा कि ये उनसे गलती हो गई है और उन्होंने बहुत ही जल्दी इसके लिए माफ़ी भी मांग ली है। आप ये सोच लीजिए कि जो विदेश मंत्री Bharat Bharat के हैं डॉक्टर एस जयशंकर जी, उन्होंने इस पर कोई भी टिप्पणी नहीं करी थी। अगर वो इसमें कोई भी कमेंट कर देते तो ये मामला बहुत ही ज़्यादा हाईलाइट हो जाता, जबकि ये अभी मुद्दा जो है इंटरनेशनल लेवल पर बहुत ही ज़्यादा डिस्कस किया जा रहा है कि Bharat के Taiwan के साथ किस तरह से आगे रिलेशन होंगे। दरअसल ये Taiwan की मजबूरी भी है उनकी इसके लिए माफ़ी मांगना। दरअसल बात यह है कि Taiwan Bharat से किसी भी तरह से कोई भी गलत तरीके की रिलेशन को मेंटेन करना अफोर्ड नहीं कर सकता है। रीज़न क्योंकि चाइना बहुत ही ज़्यादा एग्रेशन के साथ आगे बढ़ रहा है और चाइना पहले तो बात करता था कि वो शांति के साथ Taiwan को अपने देश में मिला लेंगे, लेकिन अब चाइना चाइना शांति के साथ अपने देश में मिलाने की बात नहीं करता है Taiwan की, जबकि अब चाइना अपनी जो डिफेंस बजट है उसको 7.2 परसेंट उसने बढ़ा दिया है डिफेंस बजट, और वो अब इसको बिल्कुल भी अफोर्ड नहीं कर सकता किसी भी तरीके से कि Taiwan ज़्यादा दिन तक अल, अलग रहे उससे। तो अगर इस तरह की कोई भी चीज़ होती है तो Taiwan समझता है कि उसको कहीं से अगर सपोर्ट मिलेगा तो वो तो एक यूएसए से मिलेगा और दूसरा Bharat उसके लिए बहुत बड़ी सपोर्ट दे देगा। और साथ ही साथ बिजनेस में भी कहीं ना कहीं Bharat Taiwan की बड़ी रिस्पेक्ट करता है और उसको आगे बढ़ाएगा और साथ में खुद भी आगे बढ़ेगा। जैसे कि Taiwan की सेमीकंडक्टर की इंडस्ट्री बहुत अच्छी इंडस्ट्री है, तो Bharat ये चाहेगा कि किसी भी तरीके से ये सेमीकंडक्टर के मामले में एक दोनों देश एक दूसरे के साथ आगे बढ़ें और एक नए कीर्तिमान को स्थापित करें इस तरह के बिजनेस में। जैसा कि भारत अभी सेमीकंडक्टर के लिए गुजरात में दो जगह और एक नॉर्थ ईस्ट में ये ओपन करने जा रहा है फैक्ट्री, गुजरात में साणंद में और दलहोरा एक जगह है वहाँ पर ये स्टार्ट करने वाले हैं। इसके, इससे भारत को बहुत ही ज़्यादा ज़्यादा एक रिकॉग्निशन मिलेगी वर्ल्ड बिजनेस पे। दोस्तों दरअसल Taiwan ने माफ़ी इस समय इसलिए मांगी है Bharat से क्योंकि उनको, उन्होंने इस पे देखा है कि लोग, लोगों ने बिल्कुल भी इसको निगेटिव रूप में लिया है Bharat के, और Bharat की पॉपुलेशन दुनिया में सबसे ज़्यादा पॉपुलेशन है और Bharat के जो एम्प्लॉई हैं वो भी बहुत ही रिलायबल एम्प्लॉई हैं। आप ऐसा समझ लीजिए कि एक इसराइल में अभी एक अटैक हुआ है जिसमें एक सिविलियन की मौत हो गई है, दरअसल वो भारतीय व्यक्ति है जिसकी मौत हो गई, वो एम्प्लॉई था। तो ऐसा नहीं कि इसराइल में लड़ाई चल रही है इस वक्त तो Bharat के लोग वहाँ से छोड़कर भाग रहे हैं और इंडिया आ रहे हैं, ऐसा नहीं है। वो इसराइल के साथ वहाँ से कदम से कदम मिलाकर अपना काम कर रहे हैं, वो अपने कॉन्ट्रैक्ट्स को पूरा कर रहे हैं। तो Bharat के लोग रिलायबल हैं अपने काम को प्रति। तो Taiwan भी समझता है कि कहीं ना कहीं Bharat रिलायबल व्यक्ति है, लेकिन वो इनके श्रम मंत्री से एक गलती हो गई है जिसके लिए उन्होंने माफ़ी मांग ली। तो I think Bharat को भी एक बड़ा मन दिखाते हुए उनकी इस माफ़ी को स्वीकार करना चाहिए और अपने रिलेशन को Taiwan के साथ नेक्स्ट लेवल पे लेकर जाना चाहिए। इससे दोनों ही देशों का बहुत ही फ़ायदा है और साथ ही साथ हम चाइना को भी इससे काउंटर कर सकते हैं, क्योंकि Taiwan जितना स्ट्रांग होगा चाइना उतना ही परेशान होगा, और चाइना हमारा नेबर है और हमारा दुश्मन है। हमारा दुश्मन जितना ज़्यादा परेशान परेशानी में रहेगा और उसकी ड्यूल थिंकिंग रहेगी, दो तरफ उसकी सोच हमेशा बटी रहेगी, इंडिया की साइड से और Taiwan के साइड से, तो हमेशा वो बटी रहनी चाहिए। ठीक है दोस्तों, अब इस पर कोई और अगर डेवलपमेंट आती है तो मैं आपके लिए एक अपडेटेड वीडियो लेकर आऊँगा। धन्यवाद।
दोस्तों, आपको इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दें।